आप एक गेम भी ख़राब खेल सकते हो, आप दो गेम भी ख़राब खेल सकते हो, आप तीन गेम भी ख़राब खेल सकते हो, लेकिन आप आठ के आठ मैच अगर ख़राब खेलो तो वो कोई आपका पैच नहीं है, वो आपकी आदत है, वो आपकी कमियां दिखाता है। क्योंकि आज Leicester City के अगेंस्ट जो रिजल्ट आया है वो फोर टू पेपर पे दिख रहा है, बट वो six two, seven two, eight two भी हो सकता था अगर डेहिया हमारी जो इज्जत थी वो नहीं बचाता। इतना ख़राब गेम, मैं मतलब मेरे अंदर का वो गुस्सा भी ख़त्म हो गया, क्योंकि अब मुझे लिटरली खुद के ऊपर तरस आ रहा है कि क्यों मैं चौदह दिन तक इस गेम वीक का वेट कर रहा था कि यूनाइटेड खेलेगी वापस से और you know second international break के बाद हो सकता है कॉन्फिडेंस लेके आए प्लेयर्स। Ronaldo ने अभी स्कोर किया है, Sancho ने दो गोल असिस्ट किए हैं, ब्रूनो भी स्कोर करके आया, पॉगबा अभी नेशन लीग जीत के आया है, लिंडलॉफ की अच्छी परफॉर्मेंस थी, but what a shit show again. कोई भी सरप्राइज नहीं हूँ मैं, बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं हूँ, क्योंकि मैं जैसे ही मैंने फर्स्ट हाफ के शुरू के दस मिनट देखे मुझे समझ में आ गया था कि आज हमारी ढंग से लगने वाली है। मैगवायर को देखकर इनिशियल मेरा रिएक्शन ये था कि यार चलो सही है, एरिक बाई is not there तो मुझे डरना नहीं पड़ेगा, but as soon as I realise कि लिंड, मतलब लिंडलॉफ और Harry Maguire की पार्टनरशिप जम नहीं रही, क्योंकि Maguire is not hundred percent fit, तो वहाँ मेरे गोटे मुंह में थे। और शुरू से एंड तक मैं बस यही दुआ कर रहा था कि भाई किसी को इंजरी ना हो जाए, क्योंकि यहाँ से हम ऑलरेडी वरान को लूज़ कर चुके हैं। हमारे पास अगर अब मैगवायर जो कि रिकवर हो चुका है उसको ज़बरदस्ती इस गेम में फेंका गया जानबूझकर, और ये किसी की कमी नहीं है, ये Solskjaer की कमी है। और मैं इतने दिन तक चुप था, लेकिन आज मुझे बोलना पड़ेगा कि Solskjaer से नहीं हो पाएगा, Solskjaer के बस की नहीं है। Solskjaer is not the right guy to lead Manchester United, because this should not become a habit. If you are saying in you know starting में आपने बोला है कि मेरी जो मतलब इच्छा है वो है कि मैं क्लोज डाउन करूं गैप और इस सीजन हम टाइटल चैलेंज करें। आप राफेल वरान को ले आए, आप Ronaldo को ले आए, आप Sancho को ले आए, बट आप टैक्टिक्स कहाँ लेके जा रहे हो? आपके पास टैक्टिक्स कहाँ है? आपका गेम प्लान ए वर्क नहीं कर रहा था। मैं हर वीक यहाँ बैठ के एक ही चीज़ बोल रहा हूँ कि आपका अगर गेम प्लान ए जो है वो अगर वर्क नहीं कर रहा है तो आपके पास कोई यार बैकअप प्लान होना चाहिए। आपके पास कुछ ऐसा you know master plan होना चाहिए कि हमें अगर काउंटर रोकने हैं तो हम कैसे अपना गेम you know approach करें, कैसे हम बॉल्स को फॉरवर्ड लेके जाएं। भाई साहब मुझे एक भी बाईलाइन एंट्री नहीं दिखी, एक भी ओवरलैपिंग रन मुझे नहीं दिखा अपने फुल बैक से। और भाई साहब बिटवीन द लाइंस खेलना तो हमने जाना नहीं है। दूसरी चीज़ ये कि आपने पॉगबा को डबल पिवट में फेंक दिया है, लेकिन उस बंदे का रिकवरी रेट देखो कितना खराब है। उस बंदे का रिकवरी रेट इतना ज़्यादा खराब है, मैं बता नहीं सकता। Even Greenwood was tracking back क्योंकि हम इतने ज़्यादा प्रेशर में थे। जिस गोल पे वार्डी ने you know score किया, उस उस गोल पे पाँच बंदे बॉक्स के अंदर थे but no one was marking Jamie Vardy. मतलब कितना आसान हो गया था लेस्टर के लिए हमें कट करना। और यार इनाचो के अगर वो दो तीन जो जो उसने शूट लिए थे वो फिनिश हो जाते तो आज हमारी इज्जत की धज्जियाँ उड़ जाती। वो उनतीस गेम वीक का जो आप बोल रहे हो ना कि भाई unbeaten run unbeaten run unbeaten run, Leicester ने कहा कि मैं दिखाता हूं तुम्हें, हम दिखाएंगे तुम्हें, तुम आओ हमारे घर पे, हम दिखाएंगे, तुम यहां से कुछ लेके नहीं जाओगे। ब्रेंडन रॉजर्स, ये होता है, ये होती है टैक्टिक्स, ये होता है गेम प्लान, आप तैयारी करके आए। लेस्टर अपने पांच गेम में चार गेम में पॉइंट्स ड्रॉप की हुई थी, दो गेम हारे थे, दो गेम ड्रॉ किए थे। यूनाइटेड के पास अच्छा मौका था अगले गेम वीक में जाने से पहले, जो आप लिवरपूल के अगेंस्ट खेलोगे उससे पहले आप थोड़ा मोमेंटम गेन कर लेते। आपने पूरे गेम की, गेम वीक की, मैच वीक की, हमारे यूनाइटेड फैंस की मूड की, सबकी महाबहन एक कर दी, क्योंकि आपके प्लेयर्स ने वो जिगरा दिखाया ही नहीं। और जिगरा प्लेयर्स क्या दिखाएंगे, मैनेजर खुद जिगरा नहीं दिखा रहा है। भाई साहब अगर आपको दिख रहा है कि पॉगबा वर्क नहीं कर रहा है तो आप थोड़ा जल्दी ले आते मैकटोमिने को, और मैकटोमिने को नहीं लाना था वैसे मेरे ख्याल में, तो आपको डॉनी वैन डी बीक को लेके आना था। Tielemans जो काम कर रहा था वो डॉनी वैन डी बीक करता, जो Tielemans काम कर रहा था वो पूरा काम डॉनी वैन डी बीक का था, जो कि पॉगबा नहीं कर पा रहा था। तो भाई साहब किस बात की जिद है, किस बात की खुन्नस है, क्यों आपको ये चीजें, बेसिक सी चीजें समझ में नहीं आ रही हैं, और आप क्यों हमारे सीजन की माँ बहन एक करने पे लगे हुए हो? आपको शर्म आनी चाहिए कि आपके जो टाइटल राइवल है लिवरपूल, वो आज वॉटफोर्ड के अगेंस्ट फाइव नील जीते हैं। हम अगर वॉटफोर्ड के अगेंस्ट आज खेल रहे होते तो हम आज उनके अगेंस्ट भी हारते। इतनी ज़्यादा खराब परफॉर्मेंस थी और कितना ज़्यादा दुख होता है डेया के लिए। यही डेया को पिछले दो साल गालियां मिलती नहीं, और आज उसी डेया की वजह से जो स्कोर लाइन थोड़ी रिस्पेक्टफुल दिख रही है ना, वो इसी वजह से दिख रही है। भाई साहब उस बंदे ने लिटरली हमारी आज इज्जत बचा ली, वरना आज हम कसम कम से कम सात या आठ गोल खाते, क्योंकि वो सेव Jamie Vardy के शॉट पे, not Jamie Vardy but Tielemans के शॉट पे जो सेव था भाई साहब वर्ल्ड क्लास, बिल्कुल प्राइम डेया की याद दिला दी। उसने डका के दो सेव किए। अनफॉर्चुनेटली you know corner से रिबाउंड होके जो बॉल सोयंचू के पैर पे गिरी, बहुत ही अनलकी था। फिर सेट पीसेस भाई, सेट पीसेस, सेट पीसेस पे हमने कोच हायर कर लिया, हम सेट पीसेस नहीं जीत पा रहे हैं, हम सेट पीसेस पे स्कोर नहीं कर पा रहे हैं, बट हमने आज दो गोल कंसीड कर लिए सेट पीस पे। What the fuck was that भाई साहब, कहाँ थी डिफेंस? आप छह बंदे सात बंदे बॉक्स में देख रहे हो, लेकिन फिर भी लेस्टर इतने आराम से बॉल मूव कर रही थी हम मतलब फाइनल थर्ड में ले जाके। कैन यू इमेजिन कितनी शर्म वाली बात है एक मैनेजर के लिए। तुम नब्बे मिनट तक सीट पे बैठे हुए, मैं तुमसे थोड़ी एनर्जी एक्सपेक्ट करता हूं भाई। You are not managing any other club, you are managing Manchester United, you are a legend, but वो लेजेंड का टैग आप खुद गवा रहे हो क्योंकि आपने मैनेजर रहते हुए बहुत ही खराब परफॉर्मेंस दिखाई है इस सीजन। लास्ट सीजन चलो आपने बहाना दे दिया, प्री सीजन नहीं था, ये नहीं था, वो नहीं था। You have come into this season with a proper pre season, with proper signings. I mean I can't even say कि भाई मेरे मैनेजर को साइनिंग्स नहीं मिली है, मेरे मैनेजर को you know उसके डिजायर्ड प्लेयर्स नहीं मिले हैं, क्योंकि सब दिया है भाई बोर्ड ने, सब कुछ दिया है। और उसके बाद आप अगर ये हमें परफॉर्मेंस दिखा रहे हो तो भाई साहब लानत है आप पे, और आप ऐसे ज्यादा दिन टिक नहीं सकते। It's high time that Manchester United board must make a decision on Solskjaer job और उसको इन्फॉर्म करो कि if you are you know not going to perform in the next two three games which are very crucial against Liverpool, against Spurs, against Man City, अगर हमें इन तीन मैचेस में रिजल्ट नहीं आए, और जो कि तीन पॉइंट्स चाहिए हमें तीनों गेम से, तीन तीन पॉइंट्स, तो आप कंटिन्यू नहीं कर सकते, because it's high time we can still save our season. I, I was completely against it, but now I am running out of patience because I have been very patient with Solskjaer, but it's not going to work. ये वो रिलेशनशिप बन चुका है जहां पे आप अपने you know girlfriend या बॉयफ्रेंड से डेली लड़ाई करते हो और सोचते हो कि यार अगले दिन चीजें ठीक हो जाएंगी, बट अगले दिन चीजें और बद से बदतर होती जा रही हैं। तो ऐसे कैंसरस रिलेशनशिप में रहने से बेटर है रिस्पेक्टफुली हम जो चेल्सी ने लैम्पार्ड के साथ किया वो करें, क्योंकि भाई साहब अगर ये टैक्टिक्स मुझे देखने को मिलेंगी पूरे सीजन तो I am not sure कि we can even you know finish inside top four, let alone the title chase. भाई साहब क्या देखा है मैंने आज, इतना खराब। मेरे भाई साहब दूसरे क्लब के बंदे मुझे मैसेज कर रहे हैं कि भाई that was really really poor, और मेरे पास कुछ जवाब नहीं है उनको देने के लिए, क्योंकि मुझे पता है कि हम कितना खराब खेले हैं, हमने कितना ज्यादा हगा है फील्ड पे। मुझे मिनट वन से लेके नाइनटीथ मिनट तक कोई ऐसा प्लेयर नहीं दिखा जो कमिटेड रहा हो। इवन ग्रीनवुड ने स्कोर किया, but there were chances where he could have scored, you know, squared the ball to Ronaldo. और फिर वही वही बात है भाई साहब, Rashford ने स्कोर किया और उसके डेढ़ मिनट के अंदर, एक मिनट के अंदर तुमने कंसीड कर लिया। तुम कितने पुअर हो भाई, तुम मतलब तुम इतने मिनट तक पीछे रहे, उसके बाद एक प्यारी बॉल विक्टर लिंडलोफ ने डाली, hats off to him because that was really a peach of a ball. और दाद देता हूं Rashford के रन की, क्योंकि उसने वो रन निकाला और लिंडलोफ ने उस रन को पिक किया, जो कि हम अक्सर इग्नोर कर देते हैं Ronaldo के रन या हमारे विंगर्स के रन को। बट लिंडलोफ की एक अच्छी बात है कि वो हमेशा रेडफोर्ड रेडफोर्ड Rashford के, मेरी तो जबान भी लड़खड़ा रही है यार, मैं इतना ज्यादा डिप्रेस्ड हूँ कि वो Rashford के रन हमेशा पिक कर लेता है।
आपने स्कोर किया, आपने एक मिनट बाद कंसीड कर लिया। Such a shameful performance, really pathetic, really really pathetic. ये तो मैं ऐसी परफॉर्मेंस तो मैं भाई एस्टन विला वगैरह टीम से भी एक्सपेक्ट नहीं करता जो मेरी टीम मुझे परफॉर्म करके दे रही है। उधर दूसरी तरफ अपना लिवरपूल गेम जीत गई फाइव नील से, बर्नली को सिटी ने हरा दिया टू नील से, अभी से you know अब चेल्सी भी आके गेम अपन जीत जाएगी, तो हम हम ही तो हैं लॉस में। फोर टू हारे हैं भाई हम। इतना ज़्यादा डिप्रेसिंग है कसम से ये देख पाना, क्योंकि आप पूरे हफ्ते वेट करते हो कि आपकी टीम खेलेगी यहाँ, और आप एक ऐसी परफॉर्मेंस देखो कि अगले दिन ऑफिस में जाके आप, भाई मैं मैं सातों दिन काम करने वाला बंदा हूँ, मुझे साइट पे जाना होता है, मैं प्रोजेक्ट हेड हूँ, और मैं मैं मतलब सोचता हूँ कि मेरा वीकेंड थोड़ा सही हो जाएगा यूनाइटेड की परफॉर्मेंस से, बट आज तो मैं लिटरली बता रहा हूँ, मैं मैं बस आंसू नहीं, मतलब मैं रोने के कगार पे हूँ। इतना ज़्यादा दुखी कर लिया इस टीम ने, इतना ज़्यादा दुखी कर लिया इस मैनेजर ने, बता नहीं सकता। आप कैसे इतना ज़्यादा ख़राब खेल सकते हो? आपसे आपने यूरोपा लीग बॉटल कर दी, आपने एफए कप इनसे हारे आप, फिर उससे पहले फिर आपने कैराबाओ कप आप हार गए। मैंने तब बोला कि भाई मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कैराबाओ कप से, मुझे फ़र्क पड़ता है Premier league में हम कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, और Premier league में हम इतना ख़राब खेल रहे हैं इसकी कोई हद नहीं है। मैं यार मैं इससे ज़्यादा वीडियो बना नहीं सकता, मैं लिटरली मैं बहुत ही ज़्यादा दुखी हूँ, बहुत ज़्यादा दुखी हूँ मैं। I am so sorry.